Brought to you by Biz Analyst by Khatabook.
ना कंप्यूटर ना फाइल, अब Tally data on mobile Biz Analyst के साथ।
आम आदमी पार्टी की बल्ले बल्ले, बाकी सब थल्ले थल्ले। देखिए, कम से कम पंजाब के एग्जिट पोल देखकर तो यही लगता है कि आम आदमी पार्टी की सुनामी पंजाब में आने वाली है। एक्सपर्ट्स की माने तो इन अनुमानों के बैकफायर होने के चांसेस जो है वो बेहद कम है, क्योंकि देखिए पंजाब की जो जनता है ना वो अकालियों से लेकर कांग्रेस तक सबको देख परख चुकी है और अब बस बदलाव चाहती है। देखिए, असली नतीजे जो हैं वो तो 10 मार्च को ही आएंगे, लेकिन अगर एग्जिट पोल जैसी ही तस्वीर उस दिन भी बनती नजर आई तो इससे क्या कुछ मायने निकलेंगे, न सिर्फ पंजाब के मैदान में लेकिन नेशनल पॉलिटिक्स में, यानी 2024 के Lok Sabha चुनाव में। ये सब हम आपको बताएंगे इस रिपोर्ट में। नमस्कार, आप देख रहे हैं News Tak, मैं हूं Nidhi Taneja. देखिए, एग्जिट पोल से निकलती हुई तस्वीर तो यही कहने पर मजबूर करती है कि Kejriwal को अंडर एस्टिमेट नहीं करने का। वैसे तो पांच साल पहले जब चुनाव हुए थे तो कहीं ना कहीं आपको काफी ओवर एस्टिमेट कर लिया गया था, लेकिन सीटें आई थी केवल 20। इस बार एक एग्जिट पोल ने तो Kejriwal की पार्टी को 100 के पार पहुंचा दिया है। तो अगर ये वाकई होता है तो देखिए, सबसे पहले तो आप जानते ही हैं पंजाब की एक धार्मिक पहचान है, ऐसे में वहां की जनता का एक गैर सिख नेता की पार्टी को बहुमत देना अपने आप में एक नई बात होगी। वहीं अगली चीज देखिए, आम आदमी पार्टी भले ही अलग-अलग दावे करती हो, लेकिन सच तो यही है कि लोग आपको महज दिल्ली की पार्टी मानते हैं। ऐसे में पंजाब में अच्छा प्रदर्शन दिखाई देता है तो देखिए Kejriwal का दबदबा जो है वो बढ़ता हुआ दिखाई देगा। और सच तो ये भी है कि भले ही भगवंत मान पंजाब में आपके सीएम फेस हैं, लेकिन वोट तो Kejriwal के नाम पर ही पड़ा है, उनके दिल्ली मॉडल पर ही पड़ा है। और देखिए, यही वो दिल्ली मॉडल है जिसे जगह-जगह कॉपी करने की भी कोशिश की गई है। अब चाहे बड़ी पार्टियां कितना ही नकार लें, लेकिन जिस बिजली, पानी, शिक्षा, स्वास्थ्य के फ्री मॉडल उन्होंने दिल्ली में चलाया, उसी मॉडल को बाद में यूपी में योगी सरकार ने भी अपनाने की कोशिश की। बात करें अन्य राज्यों की, चाहे बात कर लीजिए गुजरात की, तेलंगाना की, कर्नाटक या झारखंड की, तो Kejriwal जैसे ही मोहल्ला क्लिनिक का मॉडल इमिटेट करने की तैयारी है। और उत्तर प्रदेश चुनाव में तो आपने देखा Kejriwal के जो बिजली मॉडल है उसको सभी पार्टियों ने चुनावी वादा भी बनाया था। देखिए, ये तो रही रीजनल पॉलिटिक्स की बात। अब बात कर लेते हैं नेशनल लेवल पॉलिटिक्स की।
क्या 2024 में विपक्ष का चेहरा बनकर उभरेंगे Kejriwal? बताएँगे आपको, लेकिन शुरू से शुरू करते हैं। Kejriwal जो है, उन्होंने अपनी शुरुआत से ही ऐसे राज्यों पर फोकस किया जहाँ लोगों को ऑल्टरनेटिव की तलाश है, यानी जहाँ लोग बीजेपी, कांग्रेस और अन्य क्षेत्रीय दलों से उब चुके हैं। इसलिए आप देखेंगे Kejriwal का फोकस पंजाब के अलावा गुजरात पर भी है, गोवा पर भी है, उत्तराखंड पर है। इसके अलावा कई और राज्यों में आपकी तैयारी है कि अपने संगठन को और मजबूत बनाएँ। अब चाहे वो राजस्थान क्यों ना हो, हरियाणा, छत्तीसगढ़ या फिर मध्य प्रदेश। मतलब देखिए Kejriwal के जो कुल मिलाकर देखा जाए तो अरमान तो बड़े ही हैं, कोशिश भी उसी दिशा में चल रही है। इसके अलावा और भी फैक्टर्स हैं, जैसे कि राज्यसभा सीटों पर चुनाव, जो कि अप्रैल में पंजाब की सात राज्यसभा सीटों के लिए होंगे और इन सीटों पर जीतने वालों का सारा समीकरण इन विधानसभा चुनावों के रिजल्ट पर ही निर्भर करता है। यानी कि अगर इस विधानसभा चुनाव में जीत मिली तो फिर Kejriwal अपने राज्यसभा सांसदों को जिताकर भारतीय संसद में बिठा पाएँगे, जिसका मतलब है दबदबा और बढ़ेगा। अब चलिए थोड़ी और बड़ी बात कर लेते हैं, Lok Sabha चुनाव। देखिए, अगर Kejriwal Lok Sabha चुनाव में चंद सीटें भी जीत जाएं, यानी कि अगर 15, 20, 25 सीटें भी जीत जाएं, तो वो संसद में अपने आप को मजबूत कर लेंगे। अब देखिए 2024 में Modi को टक्कर देने वाला बड़ा चेहरा कौन है? शायद ही आपके पास इसका जवाब हो। हाँ, ममता बनर्जी जरूर विपक्ष का चेहरा बनने की पूरी कोशिश कर रही हैं, लेकिन अब अगर Kejriwal पंजाब जीतते हैं तो ये दावेदारी वो भी नहीं छोड़ना चाहेंगे। यानी एक बड़ा राष्ट्रीय विकल्प 2024 में बनते दिख सकता है Kejriwal के रूप में। ये इस वक्त भले ही बहुत बड़ी बात सुनाई पड़े, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरेगा वैसे वैसे साफ होता नजर आएगा कि क्या ब्रांड Modi को इनमें से कोई भी राष्ट्रीय स्तर पर डेंट पहुँचा पाता है या नहीं। देखिए, राजनीति है, कुछ भी हो सकता है। अब देखिए ना, उत्तराखंड और गोवा से रिजॉर्ट पॉलिटिक्स की बू भी आ रही है। चुनाव नतीजों से जुड़े सभी अपडेट्स हम आपको News Tak पर देते रहेंगे और कमेंट सेक्शन में जरा हमें लिखकर जरूर बता दीजिए कि क्या Modi को राष्ट्रीय पटल पर टक्कर दे पाएँगे Kejriwal. नमस्कार।